गर्मियों का सीज़न चल रहा है दोस्तों, और गर्मियों के सीज़न में वैरायटी के आम आते हैं मार्केट के अंदर जो बहुत ही मीठे और रसीले होते हैं। तो क्यों ना आज हम मैंगो से ही कुछ मीठा बनाया जाए जिसको हम इंजॉय करेंगे डिनर के बाद। डिनर के बाद अक्सर कुछ मीठा खाने का मन होता है। हाँ दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं mango custard cake. इसको हम मैंगो कस्टर्ड पुडिंग भी बोल सकते हैं और ये बनता है झटपट और होता है बहुत यमी। तो आप इसको आराम से अपने घर में बना सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं।
नमस्कार, मसाला बाय माला के किचन में दोस्तों आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
इसके लिए हमें कुछ सामान चाहिए होगा दोस्तों। पहले हम कर लेते हैं गैस ऑन, रख ली है कढ़ाई और इसमें डाल लूँगी दो कप फुल क्रीम दूध। फुल क्रीम से ये होगा कि जो हमारा केक बनेगा बहुत ही क्रीमी और टेस्टी बनेगा। तो ये मैंने दो कप दूध डाल लिया है। गैस हमारा फुल आंच पर है। इसमें दूध में उबाल आने के बाद इसको हम स्लो कर देंगे, थोड़ा सा इसको दूध को पकाएंगे, ज़्यादा देर नहीं पकाना है। और इसके फ्लेवर आ जाए इसके अंदर, इसमें हम डालेंगे इसके लिए इलायची दरदरी कूटी हुई। इससे जो हमारा केक बनेगा उसका फ्लेवर काफ़ी इन्हेंस होगा। आपको पसंद हो तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। दूध में उबाल आ गया है, गैस हमने स्लो कर दिया है। तब तक इधर हम अगला प्रोसेस कर लेते हैं। मैंने एक बाउल ले लिया शीशे का, उसमें मैं दो बड़े चम्मच डालूंगी वनीला कस्टर्ड पाउडर और ये मैंने आधा कप दूध ले लिया है रूम टेम्परेचर पे। दूध को थोड़ा थोड़ा डाल के इस कस्टर्ड पाउडर को हम घोलेंगे। ज़्यादा इकट्ठा डाल देंगे तो इसमें गांठें पड़ जाएंगी और मुश्किल हो जाता है घोलना। तो थोड़ा थोड़ा दूध डाल के थोड़ा थोड़ा इस तरह से चलाते हुए दूध को और कस्टर्ड पाउडर को प्रॉपर हमने घोल लेना है। ये देखिए हमारा अच्छा सा कस्टर्ड लिक्विड तैयार हो गया है। इधर दूध हमारा धीरे धीरे उबल रहा है। ये देखिए हल्का सा दूध उबल के क्रीमी भी हो गया है। ज़्यादा देर नहीं उबालना है, क्योंकि हमने कस्टर्ड पाउडर लिया, इससे दूध हमारा हो जाएगा तुरंत ही थिक, यानी कि गाढ़ा एकदम, जिससे कि हमारा क्रीमी केक तैयार होगा। ये सारा हमने थोड़ा थोड़ा कस्टर्ड पाउडर इसके दूध के अंदर डालते हुए पूरा कस्टर्ड पाउडर का जो Milk है इसमें मिला लिया है हमने और इसको प्रॉपर चलाते रहना है इस तरह से। दूध और कस्टर्ड पाउडर का जो लिक्विड है वो प्रॉपर मिक्स हो गया है आपस में। ये देखिए, और मलाई भी हमने सारी चारों तरफ से छुटा के इसमें रख ली, डाल दी। गैस को स्लो कर लिया। इधर मैंने एक बड़ा आम लिया है, आप दो मीडियम आम भी ले सकते हैं। इसको मैंने काट के पीसेस में आ, मिक्सी में ग्राइंड कर लिया, पेस्ट बना लिया। ये ले लिया मैंने मिक्स ड्राई फ्रूट आधा कप। इधर मेरा जो कस्टर्ड पाउडर मिक्स जो दूध है वो हल्का सा पक रहा है। ये थोड़ा सा इसको गाढ़ा होने तक, हल्का गाढ़ा होने तक पकाएंगे। इसमें मैंने डाल लिया तीन बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी। नॉर्मल चीनी भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। ये इस तरह से मिक्स कर लेंगे चीनी पाउडर और कस्टर्ड पाउडर और दूध को। ये देखिए हल्का हल्का गाढ़ा होने लगा। दोस्तों ये झटपट हो जाता है, लंबा टाइम नहीं लेता। लो मीडियम मेरा फ्लेम है।
चार से पाँच मिनट के अंदर ये इस तरह से रूप लेने लगता है, गाढ़ा होने लगता है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि ठंडा होने के बाद भी दूध, ये जो हमारा कस्टर्ड मिक्स मिल्क है, ये गाढ़ा हो जाएगा। तो इसको रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लेंगे। ये मैंने सारा जो मिल्क है इसमें कस्टर्ड मिल्क है पलट लिया बाउल में ठंडा करके। अब इसमें मैं मिला रही हूँ मैंगो प्यूरी, जो मैंने पेस्ट बनाया था मैंगो से काट के। तो इस तरह से मिलाते हुए इसके अंदर घोल लेंगे पूरे मैंगो प्यूरी को और कस्टर्ड मिल्क को अच्छी तरह से। दोस्तों ध्यान रखना है, ठंडा करने के बाद ही मिल्क को और मैंगो प्यूरी को घोलना है। इसको और रिची लुक देने के लिए दोस्तों ये मैंने डाला है आधा कप क्रीम, मार्केट में मिलती है, और नहीं तो हमारी जो मलाई घर की बची होती है वो भी हम आधा कप डाल सकते हैं। टोटल टोटल ऑप्शनल है। इससे थोड़ा सा केक हमारा बहुत टेस्टी और रिच लुक बनेगा और क्रीमी बनेगा। ना चाहे तो स्किप कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिला लेंगे प्रॉपर। बस ये रेडी हो गया है, इसको रख देंगे एक तरफ। ये दूध लिया मैंने, एक गिलास बड़ा दूध लिया है मैंने ये, और ये मैंने बाउल में डाल लिया है। अब मैं केक बनाने के लिए दोस्तों इसमें मैदा, सूजी, आटा कुछ ना लेकर ये मैं ले रही हूँ रस। आप इसको आटे बिस्किट्स के से भी बना सकते हैं। ये रस को इसमें डुबो लिया जिससे ये सॉफ्ट हो जाए और थोड़ा सा इसमें फ्लेवर भी आ जाए मिल्क वाला। ये देखिए ज़्यादा नहीं डुबोना, नहीं तो रस इसी में गलने लगेगा, टूट जाएगा। हल्का सा डिप करके निकालना है। और इस तरह से एक बाउल लेके, चकोर बाउल ना हो तो आप गोल भी ले सकते हैं, पर यह है कि लाइन से एक साथ बिठाना है। अगर कहीं जगह रहती है तो थोड़ा सा तोड़ के रस को हम उस तरफ सेट कर सकते हैं। तो ये मैंने मेरे एक बारी में छः रस आए हैं जो डिप दूध में डिप करके मैंने नीचे सेट कर लिए। अब ये मेरा जो मैंगो कस्टर्ड तैयार हो रखा है, इसको मैं इसके ऊपर प्रॉपर फैला लूँगी। ये देखिए इस तरह से फैला लेंगे अच्छे से, और एक एक करके इसी तरह से लेयर लगा लेंगे। जितनी लेयर आपको चाहिए और बर्तन में लेयर आ पाएगी उतनी लगाएंगे। प्रॉपर इस तरह से कस्टर्ड मिल्क जो है अच्छे से मैंगो कस्टर्ड मिल्क फैला लेंगे इसके ऊपर। इसकी जो थिकनेस है पोरिंग होनी चाहिए, बहुत गाढ़ी नहीं रहनी चाहिए, जिससे ये ऊपर अच्छे से फैल सके। अब ये दूसरा जो मैं लॉट लगाने जा रही हूँ रस का, इसी तरह से टोस्ट होता है ना रस हमारा, उसमें दूध में डबा के और एक ही बार डिप करना है अच्छे से दोनों तरफ से। और मैंने वो फैला के मैंने दूसरा लेयर भी लगा लिया। ऊपर मैं डाल लूँगी अब ड्राई फ्रूट। ये देखिए जो मैंने काटे हुए थे, आधा कप मैंने लिया था, मिक्स ड्राई फ्रूट है, जो ड्राई फ्रूट हो आप ले सकते हैं। बादाम है, पिस्ता है इसके अंदर। चलिए अब ये मैं थर्ड लेयर लगा रही हूँ, दो लेयर मैं लगा चुकी हूँ।
उसी तरह से रस को दूध में डुबो के एक बार दोनों तरफ से इस तरह से और सेट करती जा रही हूँ। ये मेरी तीसरी लेयर है, जगह खाली है तो मैंने तोड़ के रस को उस तरफ सेट करने की कोशिश की है। अब वापस मेरा जब मैंगो कस्टर्ड है उसको वापस फैला लूँगी रस के ऊपर प्रॉपर। तो दो लेयर मेरी नीचे, ये तीसरी लेयर है। जगह रहनी चाहिए ऊपर ढक्कन लगाने की, या अब जिससे भी एल्युमिनियम फॉइल से भी बंद करेंगे जिससे भी, तो थोड़ी जगह छोड़नी पड़ेगी। मेरी तीन लेयर में ये कंप्लीट हुआ। अब मेरे पास जो ये ड्राई फ्रूट बच गया है, बादाम, पिस्ता, मैंने इसको बारीक काटा हुआ है तो इसको मैंने फैला लिया अच्छे से। अब ये मैंने मैंगो के पीसेस काटे हैं, इसके ऊपर फैला लेंगे। दोस्तों mango cake बना रहे हैं तो इसको तो डालना बनता ही है, नहीं तो पता कैसे चलेगा कि हम mango cake खाने जा रहे हैं। तो चलिए इसको मैंने प्रॉपर फैला लिया। अब ये ऑप्शनल है, टोटली ऑप्शनल है। ये Choco chips है, आप चाहें तो नॉर्मल चॉकलेट के पीसेस भी करके डाल सकते हैं। थोड़ा सा बच्चों को मज़ा आ जाता है ये खा के, और थोड़ा सा खाने के टाइम में एकदम चंक आते हैं मुंह में तो बहुत मज़ा आता है। तो इसको चलिए अच्छे से इस तरह से वो करके हिला के प्रॉपर मैंने सेट कर लिया है। अब इसको मैं लगा दूंगी ढक्कन, फ्रिज में रख दूंगी मैं दो से तीन घंटे के लिए मैं फ्रिज में रख दूंगी, जिससे ये पूरा केक जो है हमारा सेट हो जाएगा। रस और जो भी मैंगो कस्टर्ड है प्रॉपर आपस में सेट हो गया। ये देखिए अब मैंने निकाल लिया, हो गए हैं मेरे तीन घंटे टोटल। मैंने तीन घंटे रखा था प्रॉपर एकदम। देखिए इसकी बनावट देखिए, लग रहा है ना प्रॉपर केक, और मज़ा आ गया इसको देख के। ये केक के मैंने पीसेस निकाल लिए हैं, ये देखिए। और इसको फ्रिज में रख के आप तीन से चार घंटे रख सकते हैं। दो घंटे के ऊपर रखेंगे तो केक अच्छे से सेट हो जाएगा। इसको डिनर के बाद आप अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। इसके पीसेस देखिए कितने अच्छे हैं, एकदम लग रहा है कि ऊपर आइसक्रीम ही है। तो दोस्तों ये अगर आपको डिश पसंद आती है तो अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। और अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिए, बेल का निशान रहता है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे।